अगला जो वीडियो है हमारा वो है संगोष्ठी और seminar के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से भी जो है सवाल काफ़ी पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो जितने भी सवाल यहाँ से पूछे जा सकते हैं वो सारे पॉइंट मैंने जो है यहाँ पे लिख लिए हैं, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। और अगर आप हमारे पहले की वीडियोस देखना चाहते हैं हैंड रिटन नोट्स के ऊपर, ठीक है, जिसमें मैंने अपने हैंड रिटन नोट्स जो हैं उन पर वीडियो बना रखी है, तो आप जो है वो वीडियोस देख सकते हैं। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है और इस वीडियो के एंड में भी जो है आपको वो सभी वीडियो की लिंक मिल जाएगी, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, संगोष्ठी और कार्यशाला, जिसे इंग्लिश में कहते हैं हम seminar workshop, और उसके बाद हम चर्चा करेंगे Conference की और सिंपोजियम की, ठीक है। ये चार ऐसे टॉपिक हैं जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जिस जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में करवा रखे हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप उसे जरूर देखें। रेगुलर जो है मैं सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस डालता रहता हूं, तो अगर आप वो नहीं देख रहे हैं तो आप उसे जरूर देखा करें, क्योंकि मैं उसमें हर एक टॉपिक के सवाल लेके आता हूं और एक्सप्लेन करके बताता हूं उस पर, ठीक है। तो उसमें ही मैं इस तरह के सवाल भी बनाकर आपको कराता रहता हूँ इससे जुड़े हुए। तो पहले बात करते हैं संगोष्ठी की, इंग्लिश में जिसे हम कहते हैं seminar. देखिए संगोष्ठी की अगर हम बात करें तो संगोष्ठी जो होती है वो सामान्यतः 90 मिनट से 3 घंटे तक की अवधि की होती है, ठीक है, या कहें कि 1.5 घंटे से 3 घंटे की अवधि तक की होती है। अगर आपने कॉलेजों वगैरह में या स्कूल वगैरह में देखा होगा seminar जो है ऑर्गेनाइज किया जाता है तो वो लगभग जो है 90 मिनट से डेढ़ या कहें कि 90 मिनट से लेकर के 3 घंटे के बीच का ही होता है, ठीक है, और इससे बड़ा भी होता है। अगली जो विशेषता इसकी है कि, कि जो संगोष्ठी होती है ये सैद्धांतिक निर्माण होता है इसमें, ठीक है, कोई प्रैक्टिकल नहीं होता कुछ भी इसमें, ठीक है, सैद्धांतिक निर्माण पर इसमें बल दिया जाता है। और संगोष्ठी में विषय वस्तु पूर्व नियोजित होती है। पूर्व नियोजित होती है का मतलब यह है कि जो टॉपिक होता है वो पहले से ही डिसाइड होता है कि भाई seminar जो है वो इस टॉपिक पर होगा, ठीक है ना, इस टॉपिक पर है। तो जिसको इंटरेस्ट होता है वो जो seminar में जो है हिस्सा लेता है, seminar में शामिल होता है, और जिसको इंटरेस्ट नहीं होता वो उससे दूर हो जाता है, ठीक है ना। इसीलिए जो है seminar में जो विषय होता है वो पहले से ही बता दिया जाता है, और विषय के बारे में जो प्रतिभागी होते हैं पहले ही उन्हें संक्षिप्त रूप में बताया जाता है कि भाई ये ये टॉपिक है और इसमें इन पे चर्चा होने वाली है, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है कि विषय के बारे में इसमें पहले से बताया जाता है। एसर्शन और रीजनिंग पे जो है यहाँ से क्वेश्चन बन, बना भी है कई बार, ठीक है, कि विषय के बारे में पहले से बता दिया जाता है किसमें, तो seminar में बताया जाता है, ठीक है, कार्यशाला या Conference ना लिखें उसमें।
अगला जो पॉइंट है जो आपको याद रखना है seminar के ऊपर, संगोष्ठी के ऊपर, कि जो संगोष्ठी होती है वो आमतौर पर 10 से 50 व्यक्तियों के समूहों के लिए आयोजित की जाती है। 10 से 50 प्रतिभागी ही इसमें होते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन अगर 100 से अधिक हैं तो कहा जाता है कि जो संगोष्ठी है वो सफल हुई है। सफल हुई है का मतलब एकदम सही से आयोजित हुई, सफल हुई, अधिकतर लोगों ने इसमें हिस्सा लिया, तो हम कहते हैं कि भाई जो हमारा संगोष्ठी थी या seminar जो था वो सक्सेसफुल रहा। लेकिन अगर लोगों की संख्या कम होती है, लोग कम इसमें भागीदार होते हैं, तो जो है seminar को असफल बताया जाता है, ठीक है ना। इसका मतलब ये हुआ कि seminar सफल नहीं हुआ, लोगों ने इसमें रुचि नहीं ली। कार्यशाला, अब कार्यशाला से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उन्हें भी आपको जो है याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे कार्यशाला की अगर हम बात करें तो कार्यशाला जो होती है वो दीर्घ अवधि की होती है। दीर्घ अवधि की होती है का मतलब ये है कि लंबे समय के लिए होती है, जैसे कि 3 दिन से 10 दिन तक की होती है ये, ठीक है। कार्यशाला का अगर जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं workshop, ठीक है, ये 3 दिन से 10 दिन तक की होती है और इसमें सैद्धांतिक निर्माण पे बल नहीं दिया जाता, ये व्यवहारिक प्रयोग होता है इसमें, यानी कि प्रैक्टिकल चीजों पे इसमें जो है बात की जाती है, प्रैक्टिकल चीजें की जाती हैं, ठीक है। workshop कार्यशाला यानी व्यवहारिक प्रयोग की बात करेगा, जबकि seminar जो है वो सैद्धांतिक निर्माण की बात करता है, ठीक है। और कार्यशाला में, कार्यशाला में भी विषय पूर्व नियोजित होता है, लेकिन विषय के बारे में कार्यशाला में भाग लेने वाले प्रतिभागियों को कुछ नहीं पता होता। मतलब ये, मतलब ये हुआ कि जो workshop हो रही है वो किस टॉपिक पर है ये तो उन्हें बता दिया जाएगा कि भाई इस टॉपिक पर हमारी एक workshop है, लेकिन उसमें क्या होने वाला है, ठीक है, इसके बारे में उनको नहीं भगा-, बताया जाता है जो कि इसमें प्रतिभागी हैं, जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। इससे उनका फिर जो इंटरेस्ट जो है कम हो जाता है, तो इसलिए जो है इसमें नहीं बताया जाता। अगला है प्रतिभागियों की संख्या इसमें सीमित होती है, ठीक है ना। प्रतिभागियों की संख्या जो है इसमें सीमित होती है, ये नहीं कि भाई सबको इसमें शामिल कर लेते हैं, नहीं, ऐसा नहीं होता। इसमें, इसमें जो है सीमित लोगों को ही शामिल किया जाता है, ठीक है। तो अब बात करते हैं सम्मेलन की। सम्मेलन क्या होता है? कई लोग जो है इसे workshop समझ लेते हैं, ठीक है, लेकिन सम्मेलन अलग है, कार्यशाला अलग है, संगोष्ठी अलग है और परिसंवाद अलग है, ठीक है। सम्मेलन की अगर हम बात करें, इंग्लिश में जिसे हम कहते हैं Conference. अब इसमें क्या होता है, इसमें क्या है कि ये औपचारिक बैठक होती है जहां प्रतिभागी विभिन्न विषयों पर सूचना एवं विचारों का आदान प्रदान करते हैं। मतलब ये हुआ, मतलब ये हुआ कि एक प्रकार से ये ऑफिशियल मीटिंग होती है। कोई भी अगर निर्णय लेना है, ठीक है, जैसे मान लो कोई डिपार्टमेंट है ठीक है, जैसे कि हम एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है, ठीक है, अब उसे कोई निर्णय लेना है तो वो क्या करेगा, अकेले तो ले नहीं सकता, तो उसका जो चीफ होगा वो सभी जो छोटे लेवल वाले ऑफिसर्स हैं उनको बुलाएगा और उनसे चर्चा करेगा उस विषय के बारे में। तो ये हम कहेंगे कि वो कॉन्फ्रेंस का आयोजन कर रहा है, ठीक है, सम्मेलन का आयोजन कर रहा है, जिसमें सारे के सारे अधिकारी जो हैं, छोटे पद के अधिकारी, वो आएंगे और उनसे जो है वार्तालाप की जाएगी किस तरीके से जो है गांव वगैरह का विकास किया जाए। तो हम कहेंगे कि वो सम्मेलन कर रहा है। तो ठीक है, तो यही होता है सम्मेलन, कॉन्फ्रेंस जिसे हम कहते हैं, जिसमें सूचना और विचारों का आदान प्रदान किया जाता है और वो सूचना और विचार जो होते हैं वो किसी विषय पर होते हैं। विषय पर होते हैं का मतलब यह है किसी खास विषय पर आयोजित किया जाता है, ये नहीं कि भाई जाके वहां पे गप्पे मारे जाएंगे, नहीं, कॉन्फ्रेंस में भी विषय होता है और सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है और एक निर्णय लिया जाता है। ठीक है, इसमें निर्णय भी याद रखना है आपको, एक निर्णय निकल के आता है इसमें। अब जो सम्मेलन होता है ये तीन स्तर पे इसे हम देख सकते हैं, एक क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय। क्षेत्रीय स्तर पे सम्मेलन क्या होता है? क्षेत्रीय स्तर का मतलब है जो एकदम क्षेत्र पे होता है, जैसे स्कूल में हो गया, ठीक है, या किसी छोटी सोसाइटी में हो गया, ठीक है, तो हम इसे कहेंगे छोटे वाले सम्मेलन या क्षेत्रीय सम्मेलन, रीजनल कॉन्फ्रेंस जिसे हम कहते हैं। दूसरा होता है राष्ट्रीय सम्मेलन। राष्ट्रीय सम्मेलन जो होता है ये नेशनल लेवल पर होता है, ठीक है। नेशनल लेवल का मतलब ये होगा जैसे स्टेट लेवल पर कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जाएगा तो हर एक स्टेट से जो है सबको, मतलब हर एक स्टेट के लोग जो है इसमें हिस्सा लेते हैं, तो उसे हम कहते हैं राष्ट्रीय सम्मेलन। एक होता है अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो होता है एक ऐसा सम्मेलन है जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होता है, जिसमें विश्व के देश हिस्सा लेते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो है ये विश्व स्तर पर होता है, राष्ट्रीय सम्मेलन देश स्तर, राज्य स्तर पर होता है और क्षेत्रीय स्तर पर जो है वो क्षेत्रीय सम्मेलन होता है, ठीक है। अब बात करते हैं परिसंवाद की, ठीक है। तो परिसंवाद जो है ऑलरेडी मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं सिंपोजियम, ठीक है ना। तो इस पर एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ था। आपके लिए क्वेश्चन ये है, ठीक है, आपके लिए क्वेश्चन ये है कि आप ये बताएंगे कि सिंपोजियम शब्द जो है इसका अर्थ क्या होता है, ठीक है। परिसंवाद इसे हम हिंदी में कहते हैं, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि आप इसका अर्थ जो है दो से तीन शब्दों में बताएं तो आप इसका अर्थ क्या बताएंगे, ठीक है, परिसंवाद का। ये आपके लिए क्वेश्चन है, इसका आंसर जो है आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर देते हैं। दो से तीन शब्दों में होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें, और अगर आप हमने आप हमारी पहले की वीडियोस को देखना चाहते हैं तो उसे आप जरूर देखें, ठीक है। ऐसे ही हैंड रिटन नोट्स पे मैंने बना रखी है वीडियो, लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये वीडियो जहां खत्म हो रही है वहां पर भी ऊपर जो है आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे भी क्लिक करके आप हमारी वीडियो को देख पाएंगे। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.